नमस्कार दोस्तों, मैं RITIK DIXIT आपका अपने चैनल RITIK DIXIT CREATIONS पर हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज हम उस कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं जिसने पूरी दुनिया के सामने हमारा सर गर्व से ऊंचा कर दिया है और पूरी दुनिया को दिखा दिया है कि भारतीय भी गाड़ी बनाने में किसी से कम नहीं है। इस कंपनी ने कई गाड़ियों के सेगमेंट भारत में इंट्रोड्यूस कराए, जैसे कि compact sedan, three door SUV, station wagon आदि। यह कंपनी भले ही अपने प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग ठीक से नहीं कर पाती है, लेकिन इसके फैंस इतने हैं कि मार्केटिंग अपने आप ही हो जाती है। इस कंपनी के बारे में अनेक ऐसे किस्से हैं जिन्हें जानकर आपको आश्चर्य ज़रूर होगा। तो अभी तक तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं किस कंपनी की बात कर रहा हूँ। जी हाँ, मैं tata motors की बात कर रहा हूँ। तो चलिए चालू करते हैं tata motors के बारे में। इस वीडियो में मैं tata motors के बारे में कुछ अच्छे फैक्ट्स बताने वाला हूँ और लास्ट में एक बोनस पॉइंट भी बताऊंगा tata motors के बारे में। तो बने रहिए इस वीडियो में मेरे साथ। चालू करते हैं tata motors की हिस्ट्री से। तो बात करें tata motors की हिस्ट्री के बारे में, तो tata motors का नाम पहले TELCO था, जिसका full form Tata Engineering Locomotive Company था, जो पहले लोकोमोटिव बनाने का काम करती थी। इसको 1945 में जे आर डी tata ने स्थापित किया था। उसके बाद में 1954 में TELCO ने मर्सिडीज बेंज के साथ में, जी हाँ, ये वही कंपनी है जो बड़ी-बड़ी लग्जरी कार्स आज की डेट में बनाती है, उसके साथ में कोलैब करके ट्रक बनाना चालू किया। कंपनी का नाम tata मर्सिडीज बेंज रख दिया गया। आपको आपकी स्क्रीन पर कुछ ऐसी पिक्चर्स दिख रही होंगी जो उस समय की हैं जब tata और मर्सिडीज बेंज एक साथ कोलैबोरेशन में India में ट्रक बना रहे थे। बाद में जब ये tata मर्सिडीज बेंज अलग हुए तब इसी ट्रक का नाम tata 1210 डी मॉडल रख दिया गया। यह ट्रक इतने ज़्यादा रिलायबल थे कि ये आपको आज भी इतने सालों बाद भी भारी सामान ढोते हुए दिख जाएंगे, जबकि इस ट्रक का प्रोडक्शन बंद हुए 30 साल से भी ज़्यादा हो चुका है। तो जब हम trucks की बात कर ही रहे हैं तो आपको एक चीज़ बता दूं कि tata 30 सालों से भी ज़्यादा समय से भारत में कमर्शियल व्हीकल का राजा रहा है और 15 सालों से भी ज़्यादा समय से दुनिया की चौथे नंबर की top commercial vehicle manufacturing company रही है। अब आप खुद ही अंदाज़ा लगाइए कि दुनिया में कितनी सारी कंपनी होंगी और उसमें tata चौथे नंबर पे है और चौथे नंबर पर आकर tata ने हमारा देश का नाम गर्व से ऊंचा कर दिया है। अब जब देश की बात आ ही गई है तो हम मिलिट्री trucks को कैसे भूल सकते हैं। मिलिट्री में जो टेटर trucks आते हैं वो tata ही मैन्युफैक्चर करता है। Tata 40% of the major trucks हैं जिसको मैन्युफैक्चर करता है और मिलिट्री को प्रोवाइड करता है। तो ये भी एक tata के लिए गर्व की बात है और हमारे लिए गर्व की बात है कि tata हमारे देश की कंपनी है। tata ने तो मिलिट्री के लिए अलग से मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स भी लगा के रखी हैं, जिससे मिलिट्री अपने हिसाब से tata के trucks को कस्टमाइज कर सकती है। अब जिनको नहीं पता, मैं आपको बता दूं कि tata motors कमर्शियल व्हीकल्स में trucks, buses, मिनी trucks ये सब चीज़ों का उत्पादन करती है। buses में tata का टाई अप मार्को पोलो के साथ में है। मार्को पोलो एक ब्राज़ीलियन ब्रांड है और tata के जो trucks हैं उनको आए दिन आप अपनी डे टू डे लाइफ में देखते ही रहते होंगे। tata के एक मिनी ट्रक tata एस, जो कि एक मिनी ट्रक है और यह पॉपुलर हुआ था छोटे हाथी के नाम से।
छोटा हाथी।
नया tata एस, छोटा साइज लेकिन पावरफुल, छोटे हाथी जैसा।
यह मिनी ट्रक tata नैनो के इंजन डिज़ाइन का इंस्पिरेशन है, क्योंकि इस ट्रक में भी दो सिलेंडर का 702 सीसी का डीजल इंजन लगा है, जिसे मिस्टर गिरीश वाघ ने बनाया था। ये वही शख्स हैं जिनने नैनो बनाने में सबसे बड़ी भूमिका निभाई है। इन्होंने ही नैनो का इंजन डिज़ाइन किया है। यह छोटा इंजन वाला ट्रक अच्छे से अच्छा और भारी से भारी वजन भी खींच लेता है। इसकी सफलता को देखते हुए अनेक कंपनियों ने इससे इंस्पायर ट्रक भी बनाए, लेकिन वह ट्रक इस ट्रक की बादशाहत को बिल्कुल भी हिला नहीं पाए। अब बात करें पैसेंजर व्हीकल यूनिट की, तो tata ने अनेक एक से बढ़कर एक गाड़ियाँ लाई हैं, जैसे कि tata एस्टेट, tata सियरा। लेकिन अफसोस की बात यह है ये गाड़ी कुछ कमाल नहीं कर पाई। लेकिन उस समय भी ये गाड़ियाँ कुछ ऐसे लग्जरी फीचर्स के साथ में आती थी जिसको जानकर आपको आश्चर्य होगा। Power windows, rear AC vent और telescopic height adjustable steering wheel भी मिल जाता था, जो उस समय पे बहुत लग्जरी कार्स में आया करता था। यह गाड़ियों की सीट और राइड कंफर्ट अद्भुत थी, लेकिन दुर्भाग्यवश ये ज़्यादा बिकी नहीं और tata ने इन्हें बंद कर दिया। इसके बाद आई tata की सुमो। tata की सुमो ने आते ही साथ मार्केट में धूम मचा दी। इस गाड़ी को बहुत सारे लोगों ने इतना ज़्यादा पसंद किया, आखिर कैसे न करते, इतनी अफोर्डेबल भी थी, साथ में स्पेशियस और कंफर्टेबल भी थी। इसकी राइड क्वालिटी इतनी ज़बरदस्त थी कि आपको सवारी गाड़ियों की तरह पहाड़ी रस्तों पे बहुत सारी दिख जाएंगी। क्या आपने कभी सोचा है कि सुमो का नाम कैसे रखा गया? क्या ये एक सुमो रेसलर के ऊपर रखा गया है? नहीं, अगर आपको ऐसा लगता है तो आप बहुत गलत सोचते हैं। इसके पीछे भी एक अनोखी कहानी छिपी है। तो कहानी कुछ इस तरीके की है। एक बार की बात है, TELCO के चीफ एग्जीक्यूटिव मिस्टर सुमन मुलगांवकर, जो कि मारुति के नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन भी थे, वो कुछ दिनों से लंच में बड़े ऑफिशियल के साथ ना बैठकर अपनी गाड़ी लेके कहीं जाते थे। उनके साथ के लोगों को कुछ समझ में नहीं आया कि वो कहाँ जाते हैं और क्या करते हैं। कुछ दिन जब उनका लंच में गाड़ी लेके जाना और लंच के बाद वापस आ जाना, यह सिलसिला जारी रहा, तब उनके साथ काम करने वाले लोगों को बड़ी उत्सुकता हुई और उनने उनका पीछा करने का निश्चय लिया। एक दिन जब मिस्टर सुमंत मुलगांवकर अपनी गाड़ी लेके लंच में बाहर निकले, तब उनके साथ काम करने वाले लोगों ने उनका पीछा किया और पाया कि मिस्टर सुमंत मुलगांवकर सर एक हाईवे ढाबे में बैठकर ट्रक वालों के साथ में खाना खा रहे हैं और साथ में ट्रक में क्या-क्या दिक्कतें हैं और क्या-क्या सुधार किए जा सकते हैं, वह सब चीज़ों का ट्रक चालकों से सुझाव ले रहे हैं। उनके काम करने के इस जज्बे को देखकर tata ने उनको ट्रिब्यूट देने के लिए गाड़ी का नाम सुमो रखा। उनके नाम के पहले दो अक्षर का उपयोग कर गाड़ी का नाम सुमो रखा। सुमंत का सु और मुलगांवकर का मो, Sumant Mulgaonkar equal to Sumo. चलिए अब हम बात करते हैं tata हैरियर की। इस गाड़ी को मार्केट में आए हुए ज़्यादा समय नहीं हुआ है। ये गाड़ी ऐसी गाड़ी थी जिसके लॉन्च होने से पहले से और लॉन्च होने के बाद लोगों ने इसे गूगल और यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा सर्च किया है। आखिर कैसे ना करें, यह गाड़ी tata की सबसे अच्छी दिखने वाली गाड़ियों में से एक है। tata अब इस गाड़ी में लैंड रोवर का डी एट प्लेटफॉर्म यूज़ किया है।
तो इसकी ड्राइविंग डायनेमिक्स तो बहुत अच्छे हैं और इसके फीचर्स भी बहुत ही तारीफ़ काबिल हैं। और सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करने वाली चीज़ थी इसकी अनकन्वेंशनल डिज़ाइन, जिसमें हेडलाइट नीचे और डीआरएल एंड इंटीग्रेटेड इंडिकेटर्स ऊपर दिए थे। इस गाड़ी ने जीप कंपस को धूल चटा दी थी लॉन्च होने के कुछ समय बाद ही। लेकिन फिर tata के हैरियर को सेल्स डिप करने वाली जो गाड़ी आई थी वह थी एमजी की हेक्टर। यह गाड़ी इंटरनेट कनेक्टेड कार थी, इसीलिए लोगों ने इसको बहुत ज़्यादा पसंद किया। इसमें वॉइस कमांड था जो कि विंडोज़ तक ऊपर कर सकता था वॉइस से। कनेक्टेड कार होने के कारण इस गाड़ी को आप कहीं से भी दूर से भी चालू कर सकते थे। इस गाड़ी में एक इलेक्ट्रॉनिक टेल गेट और एक पैनारोमिक सनरूफ दिया था जो कि हैरियर से थोड़ा ज़्यादा था और इसका प्राइस थोड़ा हैरियर से कम था। उसके कारण यह गाड़ी अचानक से हिट हो गई और इस गाड़ी ने tata हैरियर को धूल चटा दी। लेकिन अब tata ने भी अपनी हैरियर को फेस लिफ्ट दिया है, जिसमें उसमें पैनारोमिक सनरूफ भी ऑफर किया है और उसका थोड़ा सा प्राइस को लो भी किया है और वापस इसको एमजी हेक्टर के कॉम्पिटिटर बना दिया गया है। tata आजकल फीडबैक लेके बहुत ज़्यादा काम करता है। अब बात करें एमजी के बारे में, तो आपने न्यूज़ में तो सुना ही होगा कि कितनी सारी एमजी के हेक्टर्स जो हैं वो चलते चलते आग पकड़ ले रही हैं और इसके बिहाफ में कंपनी ने अभी तक कोई भी सफाई नहीं दी है। मानता हूँ एमजी अच्छी कार है, लेकिन इसमें भी तो आग लग रही है। जब नैनो में लगी थी तो सबने इसको बॉयकॉट करना चालू कर दिया था, नैनो को सब उससे डर रहे थे। लेकिन जब एमजी में लग रही है तो इसके खिलाफ कोई भी फॉल्स ब्रांडिंग नहीं हो रही है। तो ये तो हमारे देश के लोग हैं। अब एक बात और बता दूं कि जब शेवरोले और फिएट जैसी बड़ी कंपनीज जो कि India में इतने साल थीं, उसके बाद भी वो India एग्जिट कर सकती हैं, तो आप एमजी का सोचिए जिसको आए हुए ठीक से साल दो साल भी नहीं हुए हैं। क्या उसके प्रोडक्ट अगर फेल हो गए तो वह कंपनी India नहीं छोड़ सकती? अब tata की सर्विस कितनी ही ख़राब हो, लेकिन tata की सबसे अच्छी बात यह है कि हमारे देश की कंपनी है और यह कभी India एग्जिट नहीं करेगी। एमजी हेक्टर अपना डिज़ाइन शेवरोले कैप्टिवा 2019 और एक चाइनीज़ कंपनी की गाड़ी अल्माज के साथ में यह डिज़ाइन शेयर करती है। अब यह चीज़ समझ में नहीं आती कि ये गाड़ी डिज़ाइन किसने की है, शेवरोले ने, एमजी ने या वो चाइनीज़ कंपनी ने, क्योंकि इसमें सिर्फ बैज चेंज किया गया है, बाकी गाड़ी पूरी की पूरी सेम है। एक चाइनीज़ कंपनी है मैपल, जिसने tata नेक्सॉन को पूरा का पूरा कॉपी किया है। अब आप खुद ही सोच सकते हैं कि tata के डिज़ाइन कितने अच्छे हो गए हैं आज की डेट में कि उसको बड़ी सी बड़ी कंपनियां भी कॉपी कर रही हैं। अब इस टॉपिक के एंड में मैं सिर्फ यही कहना चाहूँगा कि कोरोना, टिकटॉक, मैपल और एमजी यह सब एक ही देश के बीज हैं।
इस बात से थोड़ा सा लोगों को ऑफेंडिंग लग सकता है, मैं उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। चलिए, हमने अब tata की गाड़ियों की बहुत बात कर ली, लेकिन अब चलिए tata motors के बारे में कुछ फैक्ट्स जानते हैं। tata motors एक ऐसा ब्रांड है जिसने इंटरनेट की दुनिया में बवाल मचा रखा है। हर कार लवर जानता है tata कितना कैपेबल है और अब tata कितना ज़्यादा इम्प्रूव कर रहा है। मतलब वह tata जो इंडिका के लुक के कारण पसंद नहीं किया जाता था, उसने इतनी स्टनिंग लुकिंग कार्स बनाना चालू कर दी हैं कि अगर कोई भी tata की गाड़ी गुजरती है, व्यक्ति एक बार पलट के ज़रूर देखता है कि कौन सी गाड़ी जा रही है और वो गर्व महसूस करता है कि यह मेरे देश की बनी गाड़ी है, चाहे वो कोई भी गाड़ी का ओनर क्यों ना हो। tata ने तो बड़ी बड़ी कंपनी जो अपने डिज़ाइन को लेकर घमंड करते थे उनको भी परेशान कर रखा है कि अब tata कौन सी गाड़ी लॉन्च करे के इंटरनेट में छाने वाला है। tata से रिलेटेड इंटरनेट पे इतने मीम्स शेयर होते हैं जो tata गाड़ियों की असलियत बताते हैं। ये आपकी स्क्रीन पे दिख भी रहा होगा। हर क्रिएटर tata को अप्रिशिएट करता है। उसका कारण है कि tata प्रेजेंट डेट में बहुत ही एडवांस और सेफ गाड़ियां बनाता है। अच्छे माइलेज वाली गाड़ियां भी होती हैं। अब हम बात करें सेफ्टी की, तो tata में सेफ्टी के बारे में तो यार मतलब शक करना मतलब ऐसा है कि आप किसी अपने चाहने वाले पे शक कर रहे हैं, क्योंकि tata की लगभग जितनी गाड़ियां हैं जिनका ग्लोबल एनसीएपी क्रैश टेस्ट हुआ है उसमें सबने फोर या फाइव स्टार स्कोर किए हैं, जैसे कि Tiago four star, Tigor four star, Altroz five star, Nexon five star, Zest four star. तो इधर आप देख सकते हैं कि तीन गाड़ियां फोर स्टार और दो नई गाड़ियां फाइव स्टार लेके आई हैं। इसका मतलब ये है कि tata की जो प्रेजेंट गाड़ियां हैं वो क्रैश टेस्ट में बहुत अच्छे रेटिंग्स के साथ में पास हो चुकी हैं। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ क्रैश अच्छा स्कोर कर रही हैं, यह गाड़ी क्रैश टेस्ट के होने के पहले रियल टाइम एक्सीडेंट्स में भी जो जिसमें यह गाड़ी किसी से भी टकराए या कहीं पे भी रोल ओवर हो जाए, इसके ऑक्यूपेंट सेफली बाहर आ जाते थे और गाड़ी भी बाद में बन जाती थी। उनने ये सब एक्सपीरियंस अपने फेसबुक पर भी शेयर किए हैं और उसमें tata को थैंक्स भी बोला है कि उनने इतनी सेफ गाड़ी जो बनाई है। tata की गाड़ी चलाने वाले को डर ये लगता है कि अगर वो किसी से जाके भिड़ जाए तो सामने वाले का कितना नुकसान हो जाएगा। अब मैं आपको एक ऐसा फैक्ट बताता हूँ जो शायद ही आपको कोई बताएगा और यह मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस और जजमेंट है। आप किसी भी विदेशी कंपनी की गाड़ी लेते हैं, जैसे कि Hyundai, Honda, Suzuki, Volkswagen आदि, जो भी ऐसी बाहरी कंपनीज़ हैं, जो विदेश की कंपनीज़ हैं, और या कुछ भारतीय कंपनी जैसे कि महिंद्रा, अगर आप इनकी गाड़ी लेते हैं तो यह सिर्फ और सिर्फ सात साल का आरएसए देते हैं। आरएसए का मतलब जिनको नहीं पता उनको बता दूं, आरएसए का मतलब होता है रोड साइड असिस्टेंस, जिसमें इंक्लूडेड रहता है कि आपकी गाड़ी को नियरेस्ट शोरूम तक पहुंचा दिया जाएगा अगर आपकी गाड़ी में कोई भी ब्रेकडाउन होता है तो। तो जब आप इन कंपनियों से गाड़ियां खरीदते हैं तो यह कंपनी फ्री का जो आरएसए देती है वो चार साल देती हैं और तीन साल का पेड आरएसए, मतलब कि टोटल सात साल तक आपको आरएसए देती हैं। और पेड आरएसए में तो आपको छः से सात हज़ार रुपये भी पे करने पड़ सकते हैं।
और सात साल के बाद में आपको कोई आर एस ए नहीं मिलता। मतलब अगर आपकी गाड़ी कहीं चलते वक्त ख़राब हो जाए तो उसके जिम्मेदार आप होंगे। और इसमें आपको इतना खर्चा हो सकता है गाड़ी को टो कराने में कि पूछिए मत, क्योंकि हाइड्रा से लेके जो भी टोइंग क्रेन्स आती हैं वो लगभग 20 से तीस हज़ार रुपये सिर्फ और सिर्फ 200 से 300 किलोमीटर का ले लेती हैं, डिपेंडिंग अपॉन कि आपका लोकेशन क्या है। लेकिन tata एकमात्र ऐसी कंपनी है जिसमें आपको R S A lifetime का मिलता है। जब तक आपकी गाड़ी का रजिस्ट्रेशन वैलिड है तब तक आपको आर एस ए मिलेगा। tata में भी चार साल का फ्री आर एस ए मिलता है, लेकिन आपको पेड आर एस ए मिलता है और उसका मुश्किल से कॉस्ट दो से ढाई हज़ार रुपये रहता है साल का, जिसमें आपको दो मैकेनिक रिपेयर और दो बार टोइंग सर्विस मिल जाती है। बाकी कंपनी में आपको कितने भी पैसे देने पड़े, लेकिन सात साल के ऊपर आपको आर एस ए नहीं मिलेगा। मतलब यह सब कंपनी कस्टमर को यह फील करा देती है कि अब उनकी गाड़ी पुरानी हो गई है, इसे चेंज कर दीजिए। लेकिन tata यह कभी नहीं करती। और आर एस ए इंश्योरेंस जितना ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जब गाड़ी में खराबी होती है या दुर्घटना, तब आपकी गाड़ी को सर्विस सेंटर तक पहुंचाने की मुश्किल हो जाती है। और अगर आप हाइड्रा या टोइंग वैन का को अलग से मंगवाते हैं तो आपके बहुत लंबे लंबे खर्चे हो जाते हैं। जब वेंटो का एक्सीडेंट हुआ था तो उसमें लकीली हमारा आर एस ए था। अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, आप ज़रूर देखिए इस वीडियो को। तो यह कुछ फ़ायदे हैं tata motors की गाड़ी लेने के। मैंने भी नैनो का पेड आर एस ए करा रखा है, जो कि मेरे को अराउंड सोलह सौ रुपये का पड़ा। उसमें दो मैकेनिक रिपेयर और दो बार टोइंग इस प्लान में इंक्लूडेड है।
Smart mobility is not just about getting from one place to another.
It's about enabling better living
and better business performance.
Trends to keep ahead of the game.
We employ cutting-edge engineering and global research
for mobility solutions that help people and businesses
across more than 40 countries
get more out of life.
We are India's only end-to-end vehicle manufacturer,
meeting the needs of people in villages, towns and cities.
We design our vehicles for exciting road presence,
different kinds of terrain, all weather conditions,
driving pleasure,
and a safe, smooth ride.
We make SUVs, trucks, hatchbacks,
globally exciting platforms,
defense vehicles, buses and sedans
that are futuristic,
customized to suit businesses,
high-tech,
ready for the roads,
and international.
Every day at Tata Motors, and ask what next?
We look into the future
Have we tested for every scenario?
How can we make this better?
Faster,
Sleeker,
More productive, smarter,
safer,
More trackable,
intuitive,
more desirable.
Tata Motors is a global giant.
Follows international benchmarking.
Fast moving.
Cutting edge innovator.
Rooted in research,
Stays ahead of emission norms.
Tests its products extensively.
Has global alliances in design,
surfaces and finishes,
and research.
Tata Motors is a caring employer.
An exciting brand committed to quality
and an industry leader.
Always a step ahead.
To enable your success
and better living.
Because you
are at the heart of everything we do.
We are
Tata Motors.
Tata Motors.
Tata Motors.
We are Tata Motors.
Tata Motors.
Tata Motors.
Tata Motors.
आज के लिए सिर्फ इतना ही। इस वीडियो के माध्यम से बस मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, भले ही हम tata motors का प्रोडक्ट यूज़ करें या ना करें, लेकिन जो इसके प्रोडक्ट्स इस्तेमाल कर रहे हैं उनको अप्रिशिएट करना चाहिए, उनके डिसीजन की वैल्यू करनी चाहिए और उन्हें कभी ये नहीं कहना चाहिए कि भाई तूने tata क्यों ली। जब बाकी देश इस के प्रोडक्ट को इतना प्रेस कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं, आखिर ये हमारे देश की ही तो कंपनी है। मेरे भी घर में Hyundai और Volkswagen जैसी विदेशी कंपनियों की गाड़ियाँ हैं, बट tata के लिए हमारे मन में अलग ही इज्जत है और tata हमेशा हमारी प्रायोरिटी रहेगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ tata motors का यह सफ़र आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, साथ में अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर कर लीजिए, जिससे कि वो भी tata motors के बारे में और जान सकें। और साथ में कमेंट्स में ये भी बताना बिल्कुल ना भूले कि अब मुझे कौन सी कार पे वीडियो बनानी चाहिए। और अगर इस वीडियो से किसी के भी फीलिंग्स को ठेस पहुंची हो या उनको थोड़ा सा भी बुरा लगा हो तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो आप जल्दी से अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि आपको ऐसी वीडियोज़ और मिलती रहें। बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि मेरी वीडियोस जैसे ही अपलोड हों तुरंत आपको मिल जाएं। अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। जय भारत, वंदे मातरम।